नमस्कार, welcome back friends our youtube channel English ka Double Dose. दोस्तों आइए हम रोजाना बोले जाने वाले इंग्लिश के वर्ड देखते हैं जो कि englishspeaking के लिए बहुत ही यूजफुल होने वाले हैं। टिमिड, टिमिड का मतलब होता है दोस्तों डरपोक। जेनरस, जेनरस का मतलब दरिया दिल, जेनरस का मतलब दरिया दिल। ऑनेस्ट, ऑनेस्ट का मतलब होता है ईमानदार, ऑनेस्ट का मतलब ईमानदार। डिसऑनेस्ट, डिसऑनेस्ट का मतलब होता है बेईमान, डिसऑनेस्ट मीन्स बेईमान। अफ्रंट, अफ्रंट मीन्स अपमान, अफ्रंट का मतलब होता है अपमान। पॉपर, पॉपर का मतलब होता है कंगाल, पॉपर मीन्स कंगाल। चेस्ट, चेस्ट का मतलब होता है पवित्र, यानी चेस्ट मीन्स पवित्र। कंजेस्चन, इसका मतलब होता है भीड़, क्या होता है? कंजेस्चन, भीड़। रिजेंटमेंट, इसका मतलब होता है नाराजगी, रिजेंटमेंट मीन्स नाराजगी। ग्रूअल, ग्रूअल का मतलब होता है दलिया, ग्रूअल मीन्स दलिया। बिजार, बिजार का मतलब होता है चक्कर, बिजार मीन्स चक्कर। मलाइन, मलाइन मीन्स दुष्ट, तो मलाइन का मतलब होता है दुष्ट। लाई, लाई का मतलब होता है झूठ, लाई मीन्स झूठ। क्राई, क्राई का मतलब होता है रोना, क्राई, क्राई मीन्स रोना। लाइट, लाइट मीन्स हल्का और लाइट मीन्स प्रकाश भी होता है, लाइट, लाइट मीन्स हल्का। हैवी, हैवी मीन्स भारी, हैवी का मतलब भारी होता है। डिग्निटी, इसका मतलब होता है मर्यादा, डिग्निटी मीन्स मर्यादा। सिन, सिन मीन्स पाप, तो सिन का मतलब पाप। स्नीक, स्नीक का मतलब होता है चुगलखोर, स्नीक मीन्स चुगलखोर। कॉम्प्लिकेटेड, इसका मतलब होता है उलझा हुआ, कॉम्प्लिकेटेड मीन्स उलझा हुआ। टेनेसस, टेनेसस का मतलब होता है दृढ़, तो टेनेसस मीन्स दृढ़। क्रिड्यूलिटी, इसका मतलब होता है भोलापन, तो क्रिडुलिटी मीन्स भोलापन। इंड्यूस, इंड्यूस का मतलब होता है प्रेरित करना, इंड्यूस मीन्स प्रेरित करना। एग्जॉर्ट, इसका मतलब होता है उपदेश देना, एग्जॉर्ट मीन्स उपदेश देना। पेंसिव, इसका मतलब होता है चिंताग्रस्त, तो पेंसिव मीन्स चिंताग्रस्त। इरेसिबल, इसका मतलब होता है चिड़चिड़ा, तो इरेसिबल मीन्स चिड़चिड़ा। कोअर्स, इसका मतलब होता है मजबूर करना, तो कोअर्स मीन्स मजबूर करना। कोएलेस, इसका मतलब होता है संयुक्त होना, तो कोएलेस मीन्स संयुक्त होना। ऑस्पिशस, इसका मतलब होता है सौभाग्यशाली, तो ऑस्पिशस मीन्स सौभाग्यशाली। एक्सपैट्रिएट, इसका मतलब होता है प्रवासी, तो एक्सपैट्रिएट मीन्स प्रवासी। विशनरी, इसका मतलब होता है काल्पनिक, तो विशनरी मीन्स काल्पनिक। रिवेटिंग, इसका मतलब होता है दिलचस्प, तो रिवेटिंग मीन्स दिलचस्प।
टॉड्री, इसका मतलब होता है भड़कीला, तो टॉड्री मीन्स भड़कीला। एलियनेट, इसका मतलब होता है पराया करना, तो एलियनेट मीन्स पराया करना। इल्यूजन, इसका मतलब होता है भ्रम, इल्यूजन मीन्स भ्रम। डेसलेट, इसका मतलब होता है उजाड़, तो डेसलेट मीन्स उजाड़। सरपैस, इसका मतलब होता है अधिक होना, तो सरपैस में अधिक होना। कॉन्सर्न, इसका मतलब होता है चिंता, कॉन्सर्न मीन्स चिंता। वॉल्टिलिटी, इसका मतलब होता है अस्थिरता, वॉल्टिलिटी मीन्स अस्थिरता। स्ट्रे, स्ट्रे मीन्स होता है भटका हुआ, स्ट्रे मीन्स भटका हुआ। रेस्ट, इसका मतलब होता है खींच, तो रेस्ट मीन्स खींच। हॉन्ट, इसका मतलब होता है अड्डा, तो हॉन्ट मीन्स अड्डा। स्ट्रू, इसका मतलब होता है बिखेरना। जॉर्गन, जॉर्गन मीन्स होता है बड़बड़ाहट, तो जॉर्गन का मतलब बड़बड़ाहट। पॉवर्टी, पॉवर्टी मीन्स तंगी, तो पॉवर्टी का मतलब तंगी। इम्पोस्टर, इसका मतलब होता है ढोंगी, तो इम्पोस्टर मीन्स ढोंगी। ट्रेसी, इसका मतलब होता है निकम्मा, तो ट्रेसी मीन्स निकम्मा। टेम्प्ट, इसका मतलब होता है लुभाना, टेम्प्ट मीन्स लुभाना। अबैस, अबैस का मतलब होता है लज्जित करना, तो अबैस मीन्स लज्जित करना। डिराइड, डिराइड का मतलब होता है हंसी उड़ाना, तो डिराइड मीन्स हंसी उड़ाना। वर्थ, वर्थ का मतलब होता है कीमत, तो वर्थ मीन्स कीमत। बॉदर, बॉदर का मतलब होता है परेशानी, तो बॉदर मीन्स परेशानी। कॉनकॉर्ड, इसका मतलब होता है मेल, एकता, तो कॉनकॉर्ड मीन्स मेल या फिर एकता। डीटी, डीटी का मतलब होता है देवता या फिर देवी, तो डीटी मीन्स देवता या फिर देवी। डिलीवरेंस, इसका मतलब होता है मुक्ति, छुटकारा, डिलीवरेंस मीन्स मुक्ति, छुटकारा। डायलेमा, इसका मतलब होता है दुविधा, तो डायलेमा मीन्स दुविधा। तो दोस्तों ये थे रोजाना यूज होने वाले इंग्लिश के वर्ड। तो इसी तरह की वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें।